यह एक गर्म गर्मी का दिन था। एक प्यासे कौवा पानी की तलाश में एक गांव में उड़ गया। कौवा ने घरों, खेतों और पेड़ों पर उड़ान भरी, लेकिन उसे कोई पानी नहीं मिला। एक लंबे समय के बाद वह एक खेत में आया। खेत पर एक पेड़ के नीचे पानी का घड़ा था। खुश है कि उसे कुछ पानी मिला, आखिरकार वह नीचे पेड़ पर झपट्टा मारा और फिर जमीन पर। वह जल्दी से घड़े की ओर बढ़ा और अंदर देखा। बर्तन में बहुत कम पानी था। कौवा ने अपनी चोंच को घड़े के अंदर डाल दिया, लेकिन पानी तक नहीं पहुंच सके। जल स्तर बहुत कम था और संकीर्ण उद्घाटन ने उसकी गर्दन को सभी तरह से नीचे जाने से रोक दिया। उसने पानी को बाहर निकालने के लिए जहाज को नीचे धकेलने की कोशिश की, लेकिन यह बहुत भारी था। कौवा निराश था। वह वास्तव में प्यासा था और उसे बुरी तरह से पानी पीने की जरूरत थी। वह छोड़ सकता था और दूसरे खेत में बह सकता था पानी की तलाश में, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसके बजाय उसने चारों ओर देखा और सोचा, मैं और क्या कर सकता हूं? उन्होंने देखा कि खेत में बहुत सारे कंकड़ थे और उसे एक विचार था। उन्होंने एक कंकड़ एकत्र किया और उसे घड़े में डाल दिया। उन्होंने एक और कंकड़ एकत्र किया और दूसरा और, उन सभी को घड़े में डाल दिया। जैसे ही उन्होंने अधिक से अधिक पत्थर जोड़े, जल स्तर ब्रिम तक आ गया। कौवा ने पानी पिया और खुशी से घर वापस उड़ गया। नैतिक विचारशीलता क्रूर बल या शक्ति से बेहतर है।